हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे गॉस थ्योरम का एप्लीकेशन नंबर टू। तो स्टार्ट करते हैं। जो गॉस थ्योरम का एप्लीकेशन नंबर टू है वो है intensity of electric field due to infinite plane sheet of charge. हमने पहले जो पढ़ा था वो लीनियर, मतलब कि एक लाइन में स्ट्रेट वायर पे चार्ज था। अब हम पढ़ेंगे सरफेस के लिए जो कि टू डी शेप में होगा। तो हम इस फिगर को समझते हैं। ये जो शीट है इसमें यूनिफॉर्मली चार्ज डिस्ट्रीब्यूट किया हुआ है। तो गॉस थ्योरम के लिए हमें पता है कि सरफेस जो है वो क्लोज्ड होना चाहिए। तो यहाँ पे भी हम एक सिलेंडर सपोज करेंगे, जैसा कि हमने प्रीवियस वाले फर्स्ट एप्लीकेशन में भी किया था। तो यहाँ पे एक सिलेंडर हमने सपोज किया है जो electric field intensity का डायरेक्शन इधर में राइट साइड में है और इधर लेफ्ट साइड में है। तो हम दो पॉइंट्स कंसीडर करेंगे, एक पॉइंट पी इधर होगा और एक पॉइंट पी डैश यहाँ पे होगा। तो अब हम सबसे पहले देखेंगे कि इलेक्ट्रिक फ्लक्स जो है उसकी वैल्यू ये वाले सरफेस पे, ये वाले सरफेस पे और ये वाले सरफेस पे क्या क्या होगी। तो सबसे पहले देखते हैं जो चार्ज होगा, इसमें हमने सरफेस चार्ज डेंसिटी का फॉर्मूला पढ़ा था, वो होता था sigma is equals to Q upon A. तो हमें यहाँ पे चार्ज की वैल्यू फाइंड करनी है। तो ए को हम क्यू अपॉन ए से ए को उधर ट्रांसपोज कर देंगे तो चार्ज की वैल्यू आ जाएगी सिग्मा इंटू ए, वो हो जाएगा इक्वेशन नंबर वन। अब हम इस फिगर से फ्लक्स की वैल्यू समझते हैं। तो ये जो सरफेस है इसकी जो डायरेक्शन होगी वो आउटवर्ड होगी और जो electric field है उसकी भी डायरेक्शन आउटवर्ड है। तो दोनों एक दूसरे के पैरेलल हो जाएंगे तो उनके बीच में एंगल हो जाएगा ज़ीरो डिग्री। और यहाँ पे भी वैसे ही होगा, यहाँ पे electric field की डायरेक्शन आउटवर्ड है और एरिया की डायरेक्शन होगी वो भी बाहर की तरफ हो जाएगी, तो दोनों के बीच में एंगल ज़ीरो डिग्री हो जाएगा। तो यहाँ दोनों पे फ्लक्स होगा, तो उसकी वैल्यू हम आगे देखते हैं, पर ये थर्ड सरफेस पे देख लेते हैं कि यहाँ पे फ्लक्स की वैल्यू क्या होगी। तो ये जो सर्फ, ये जो सिलेंडर है वो ऐसे रखा हुआ है, तो इसकी जो एरिया की डायरेक्शन होगी वो इसके परपेंडिकुलर ही होगी, तो परपेंडिकुलर ऐसे हो जाएगा, परपेंडिकुलर ऐसे हो जाएगा। तो ये जो electric field है ये बाहर ऐसे ही डायरेक्शन है, तो ये दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर हो जाएंगे, तो कॉस नाइन्टी जो है वो ज़ीरो होता है। तो जो कर्व्ड सरफेस है सिलेंडर का उस पर इलेक्ट्रिक फ्लक्स की वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी। अब हम derivation की तरफ बढ़ते हैं। जो इलेक्ट्रिक फ्लक्स है वो हमें दो साइड पे मिला था, एक जहाँ पे पॉइंट पी है वहाँ पे, एक जहाँ पे पॉइंट पी है पी डैश है वहाँ पे। यहाँ पे हम दो इलेक्ट्रिक फ्लक्स लेंगे, एक पॉइंट पी के वजह से और एक पॉइंट पी डैश के सरफेस पे। तो जो इलेक्ट्रिक फ्लक्स का फॉर्मूला है वो Electric field into surface area होता है, तो हम यहाँ पे E A plus E A ले लेंगे तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स जो है वो टू ई ए हो जाएगा। लेकिन गॉस थ्योरम से हमें पता है कि जो इलेक्ट्रिक फ्लक्स है वो उसकी value Q upon epsilon zero होती है। अब हम इक्वेशन टू और इक्वेशन थ्री को इक्वेट कर देंगे, क्योंकि दोनों के एल एच एस इक्वल है तो दोनों के आर एच एस भी इक्वल हो जाएंगे। तो जो two E A is equals to Q upon epsilon naught हो जाएगा। अब हमें electric field intensity फाइंड करनी है इनफाइनाइट प्लेन चार्ज्ड शीट की वजह से, तो हम E is equals to Q upon two epsilon naught A. A जो है वो मिसप्रिंट है, छोटा प्रिंट हो गया है, लेकिन वो नॉर्मल साइज का रहेगा। E is equals to Q upon two epsilon naught A हो जाएगा, टू और ए का ट्रांसपोज हो जाएगा। अब इक्वेशन वन से जो Q की वैल्यू थी वो थी Q is equals to sigma A, तो हम Q की जगह पे सिग्मा A पुट कर देंगे। यहाँ पे हमने Q की जगह सिग्मा A पुट कर दिया है, तो A से A कैंसिल हो जाएगा, तो जो फॉर्मूला आ जाएगा इंटेंसिटी का इलेक्ट्रिक फील्ड का चा, प्लेन चार्ज्ड शीट की वजह से वो हो जाएगा E is equals to sigma upon two epsilon naught. Thank you.